हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Vishal Gautam 783 पर। आज है 4 मार्च 2024 और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ 4 मार्च 2024 के डेली Current Affairs के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहने वाली है। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को भी ऑल पर प्रेस कर लीजिए, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले आप उस वीडियो को देख पाएँ। और आज के इस वीडियो की PDF फाइल आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी और टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वहां से इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। तो आप इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए। इस वीडियो के लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा और इस क्वेश्चन का सही आंसर आपको कमेंट में बताना है। तो चलिए चलते हैं आज के अपने टॉपिक की ओर। तो हमारा आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में पहली अमेरिका भारत साइबर सुरक्षा पहल कहाँ लॉन्च हुई है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी पुणे। तो अभी हाल ही में पहली अमेरिका भारत साइबर सुरक्षा पहल ये महाराष्ट्र राज्य के पुणे में शुरू हुई है। पुणे में पहली अमेरिका भारत साइबर सुरक्षा पहल शुरू की है और इसका उद्देश्य है इंटरनेट द्वारा होने वाले अपराध को रोकना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स यानी FATF का नया अध्यक्ष किसे घोषित किया गया है? तो ये घोषित किया गया है मैक्स को। तो अभी हाल ही में फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स का नया अध्यक्ष ये मैक्स को, को घोषित किया गया है। हाल ही में FATF का अध्यक्ष अगले दो सालों के लिए मैक्सिको को नियुक्त किया गया है। मैक्सिको की एलिसा डी एंड्रा मद्राजो को FATF की अध्यक्ष के रूप में नामित किया गया है। Financial action action task force का एक अंतर सरकारी संगठन है। इसका गठन उन्नीस सौ नवासी में पेरिस में आयोजित जी सेवन शिखर सम्मेलन द्वारा किया गया था और भारत जून 2010 से संगठन का सदस्य है और इसका उद्देश्य है आतंकी फंडिंग रोकना। अब बात करें मैक्सिको की, तो मैक्सिको की राजधानी है मैक्सिको सिटी, मुद्रा है मैक्सिकन पेसो और राष्ट्रपति हैं एंड्रेस मैनुअल लोपेज ओब्रेडोर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अडानी ग्रुप ने दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा गोला बारूद और मिसाइल कॉम्प्लेक्स कहाँ लॉन्च किया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए, उत्तर प्रदेश। तो अडानी ग्रुप ने दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा गोला बारूद और मिसाइल कॉम्प्लेक्स ये उत्तर प्रदेश राज्य में लॉन्च किया है। अडानी ग्रुप ने उत्तर प्रदेश के कानपुर में गोला बारूद और मिसाइल कॉम्प्लेक्स का उद्घाटन किया है, जो दक्षिण एशिया में सबसे बड़ा डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग कॉम्प्लेक्स है। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है। मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ और राज्यपाल हैं आनंदीबेन पटेल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में B W F para badminton विश्व चैंपियनशिप 2024 कहाँ आयोजित हुई है? सही आंसर है ऑप्शन बी, थाईलैंड। तो अभी हाल ही में B W F para badminton विश्व चैंपियनशिप 2024 ये थाईलैंड में आयोजित हुई है। इसका आयोजन हुआ है थाईलैंड देश के पटाया में। B W F para badminton विश्व चैंपियनशिप 2024 में प्रथम स्थान रहा है चीन का, दूसरा स्थान इंडोनेशिया का और तीसरा स्थान रहा है अपने देश भारत का। B W F para badminton विश्व चैंपियनशिप 2024 में भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ियों ने 18 पदक जीते हैं, जिसमें तीन स्वर्ण, चार रजत और 11 कांस्य पदक शामिल रहे। स्वर्ण पदक विजेता के नाम है ये सुहास यथिराज, कृष्णा नायर और प्रमोद भगत। बी डब्ल्यू एफ का पूरा नाम है बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन। स्थापना हुई थी इसकी उन्नीस सौ चौंतीस में और मुख्यालय है इसका मलेशिया के कुआलालंपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वर्ष तक इसरो चंद्रयान फोर लॉन्च करेगा? सही आंसर है ऑप्शन ए, वर्ष 2028। तो वर्ष 2028 तक इसरो चंद्रयान फोर लॉन्च करेगा। इसरो चंद्रयान थ्री के सफल होने के बाद अब चंद्रयान फोर लॉन्च करने की तैयारी में लगा है। इसरो इसे 2028 में लॉन्च करेगा। चंद्रयान फोर मिशन का मकसद दक्षिणी ध्रुव के पास उतरने और चट्टान के नमूने एकत्रित करने का है। इसरो के मुताबिक चंद्रयान फोर में 350 किलोग्राम का रोवर तैनात करेगा और चंद्रयान फोर को लुपेक्स मिशन भी कहा जाता है। यदि चंद्रयान फोर सफल होता है तो भारत चांद की सतह से नमूने वापस कर धरती पर लाने वाला चौथा देश बन जाएगा। इसरो का पूरा नाम है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। स्थापना हुई थी इसकी 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को। इसरो का मुख्यालय है बेंगलुरु में और इसके अध्यक्ष हैं एस सोमनाथ।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी तेंदुओं पर नई रिपोर्ट के अनुसार भारत में तेंदुओं की संख्या कितनी है? सही आंसर है ऑप्शन सी तेरह हज़ार आठ सौ चौहत्तर। तो हाल ही में जारी तेंदुओं पर नई रिपोर्ट के अनुसार अपने देश भारत में तेंदुओं की संख्या तेरह हज़ार आठ सौ चौहत्तर है। भारत में तेंदुए की जनसंख्या आकलन का पांचवां चक्र आयोजित किया गया। तेंदुए की आबादी का आकलन राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण और भारतीय वन्यजीव संस्थान द्वारा राज्य वन विभागों के सहयोग से किया गया था। भारत में तेंदुओं की आबादी अनुमानित तेरह हज़ार आठ सौ चौहत्तर है। देश में तेंदुओं की सबसे बड़ी आबादी मध्य प्रदेश में तीन हज़ार नौ सौ सात है और सबसे अधिक तेंदुए की आबादी वाला टाइगर रिजर्व नागार्जुन सागर श्रीशैलम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आरबीआई यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया द्वारा वार्षिक वित्तीय साक्षरता सप्ताह का आयोजन कब से कब तक किया जाएगा? सही आंसर है ऑप्शन बी 26 फरवरी से 1 मार्च। तो आरबीआई द्वारा वार्षिक वित्तीय साक्षरता सप्ताह का आयोजन ये 26 फरवरी से लेकर 1 मार्च तक किया गया है। इस वर्ष की थीम एक सही शुरुआत करें, वित्तीय रूप से स्मार्ट बने हैं और वर्तमान में आरबीआई के गवर्नर हैं शक्तिकांत दास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अट्टुकल पोंगल पर्व कहाँ मनाया गया है? सही आंसर है ऑप्शन ए केरल। तो भी हाल ही में अट्टुकल पोंगल पर्व ये केरल राज्य में मनाया गया है। अट्टुकल पोंगल के बारे में बात करें तो अट्टुकल पोंगल को दुनिया में महिलाओं की सबसे बड़ी सभाओं में एक कहा जाता है, जहां महिलाओं को अट्टुकल भगवती मंदिर में देवी का जश्न मनाने के लिए एक साथ मिलते हैं। अट्टुकल भगवती मंदिर, यह मंदिर देवी भगवती को समर्पित है। महिलाओं के सब सबरीमाला के रूप में भी जाना जाता है। यह मंदिर वार्षिक अट्टुकल पोंगल त्योहार के लिए महिला भक्तों के सबसे बड़े समूह को आकर्षित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Time magazine women person of the year 2024 में किस भारतीय को शामिल किया गया है? सही आंसर है ऑप्शन बी लीना नायर। तो Time magazine women person of the year 2024 में लीना नायर को शामिल किया गया है।
21 फरवरी को टाइम मैगजीन ने women person of the year 2024 की लिस्ट जारी की है और इस इस साल मैगजीन ने दुनिया की 12 महिलाओं को शामिल किया है और भारतीय मूल की महिला लीना नायर को इस मैगजीन में यह जगह मिली है। Leena Nair luxury brand Chanel company की सीईओ हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यात्रा को बढ़ावा देने के लिए किस देश ने भारतीय पर्यटकों के लिए पाँच वर्षीय मल्टीपल एंट्री वीजा प्रारंभ किया है? सही आंसर है ऑप्शन सी, दुबई। तो यात्रा को बढ़ावा देने के लिए यूएई देश के दुबई शहर ने भारतीय पर्यटकों के लिए पाँच वर्षीय मल्टीपल एंट्री वीजा प्रारंभ किया है। यूएई की राजधानी है अबू धाबी, मुद्रा है यूएई दिरहम और प्रधानमंत्री हैं Mohammed bin Rashid Al Maktoum. Next question है, भारत और किस देश के बीच संयुक्त अभ्यास धर्म गार्जियन का आयोजन किया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी, जापान। तो अपने देश भारत और जापान देश के बीच संयुक्त अभ्यास धर्म गार्जियन का आयोजन किया गया है। भारतीय सेना और Japan ground self defence force के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास धर्म गार्जियन का पांचवा संस्करण राजस्थान के महाजन फील्ड फायरिंग रेंज में शुरू हुआ और इसका आयोजन 25 फरवरी से शुरू हुआ, 9 मार्च 2024 तक चलेगा। जापान की राजधानी टोक्यो है, मुद्रा है जापानी येन और प्रधानमंत्री हैं फुमियो किशिदा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फरवरी 2024 में मोबाइल वर्ल्ड कांग्रेस का आयोजन कहाँ किया गया है? तो ये आयोजन किया गया है स्पेन के बार्सिलोना में। आयोजन तिथि है यानी 26 फरवरी 2024 को आयोजन किया गया। आयोजन स्थल है बार्सिलोना स्पेन और इसका आयोजन global system for mobile communication ने किया, जो दुनिया भर में मोबाइल नेटवर्क ऑपरेटर के हितों का प्रतिनिधित्व करने वाला वैश्विक संघ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसके द्वारा भारतीय रक्षा प्रतिष्ठान की एक गुप्त परियोजना दुर्गा टू लेजर हथियार प्रोटोटाइप का परीक्षण किया जाएगा? सही आंसर है ऑप्शन बी, डीआरडीओ। तो डीआरडीओ के द्वारा भारतीय रक्षा प्रतिष्ठान की एक गुप्त परियोजना दुर्गा टू लेजर हथियार प्रोटोटाइप का परीक्षण किया जाएगा। इसका महत्व है बैलिस्टिक मिसाइलों को निष्क्रिय करके युद्ध की गतिशीलता को बदलने की क्षमता रखना। डीआरडीओ का पूरा नाम है defence research and development organisation. स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन में हुई थी। मुख्यालय डीआरडीओ का नई दिल्ली में है और इसके अध्यक्ष हैं समीर वी कामत।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में 21वां बायो एशिया शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन किया गया है? सही आंसर है ऑप्शन सी हैदराबाद। तो तेलंगाना राज्य के हैदराबाद में 21वां बायो एशिया शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन किया गया है। इसका आयोजन किया गया 26 फरवरी से लेकर 28 फरवरी 2024 तक तेलंगाना के हैदराबाद में, और यह इसका 21वां संस्करण था। बायो एशिया एक वैश्विक मंच है जिसका उद्देश्य बायोटेक उद्योग में नवाचार, खोजों और समाधानों को बढ़ावा, समृद्ध और प्रोत्साहित करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस इंडस्ट्रीज और फाउंडेशन ने पशु कल्याण का समर्थन करने के लिए वंतारा कार्यक्रम शुरू किया है? सही आंसर है ऑप्शन बी रिलायंस। तो रिलायंस इंडस्ट्रीज और फाउंडेशन ने पशु कल्याण का समर्थन करने के लिए वंतारा कार्यक्रम को शुरू किया है। इसका उद्देश्य है भारत और दुनिया के अन्य हितों में घायल, दुर्व्यवहार और लुप्तप्राय जानवरों का बचाव, इलाज, देखभाल और पुनर्वास करना। और वंतारा का लक्ष्य भारतीय चिड़ियाघर प्राधिकरण और अन्य संबंधित सरकारी संगठनों के साथ साझेदारी स्थापित करना है। अब स्टैटिक जीके को देखें तो राज्यसभा में राष्ट्रपति द्वारा कितने सदस्य मनोनीत किए जाते हैं? बारह। जनगणना 2011 के अनुसार भारत के सबसे कम घनी आबादी वाला जिला दिबांग घाटी किस राज्य में स्थित है? अरुणाचल प्रदेश में। मयूर द्वीप यानी पीकॉक आइसलैंड किस नदी पर स्थित है? ब्रह्मपुत्र। होयस होयसलेश्वर मंदिर किस राज्य में स्थित है? कर्नाटक में। सरदार सरोवर बांध किस नदी पर स्थित है? नर्मदा नदी पर। पहले व्यक्ति कौन थे जिन्होंने कोशिकाओं की खोज की थी? Robert Hooke. फसल उत्पादन के लिए पौधों और मृदा विज्ञान के अनुप्रयोग को किस नाम से जाना जाता है? सस्य विज्ञान। कौन सी नदी सतोपंथ और भागीरथी खरक ग्लेशियर से निकलती है? अलकनंदा नदी से। आतिशबाजी में हरे प्रकाश के उत्पादन के लिए क्या जिम्मेदार है? बेरियम। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में संपत्ति का अधिकार उल्लिखित है? अनुच्छेद 300 ए। हिट रिफ्रेश नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? सत्य नडेला। संगीतकार बिस्मिल्लाह खान का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? शहनाई से। कुद्रेमुख लौह अयस्क खाद्यान्न कहाँ स्थित है? कर्नाटक में। किस राज्य ने खेलों को उद्योग का दर्जा दिया है? मिजोरम ने। उत्तराखंड का पहला गुरुत्व बांध का नाम क्या है? सौंग बांध।
पिछली वीडियो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि फरवरी 2024 में किस राज्य ने मुस्लिम विवाह और तलाक पंजीकरण अधिनियम 1935 को निरस्त कर दिया। सही आंसर था इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी असम। तो फरवरी 2024 में असम राज्य ने मुस्लिम विवाह और तलाक पंजीकरण अधिनियम 1935 को निरस्त कर दिया है। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में नाटो में शामिल नया सदस्य देश कौन सा बना है? इस क्वेश्चन का सही आंसर आपको कमेंट में बताना है। अगर आपको ये वीडियो आज की हेल्पफुल लगी हो तो आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास जरूर शेयर करना और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो चलिए चलते हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।